चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ x जो है वो ग्रेटर देन वन से एंड x प्लस का वन अपॉन में x इक्वल टू में two one by twelve then the value of x की फोर माइनस का वन अपॉन में x का फोर। इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। एक बात तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, पहले तो ऑप्शन में देख लीजिए, ये सब तो बराबर है, तो इसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं। हो सकता है कैलकुलेशन थोड़ी लेंथी हो तो हमें ऑप्शन को भी देखना पड़ेगा। यानी कि न्यूमरेटर पर अगर हम ध्यान देंगे तो यहाँ फाइव है, यहाँ फाइव है, यहाँ फाइव है, यहाँ फाइव है, यहाँ पर डिफरेंस शुरू हो जाता है। तो हम यहाँ पर ध्यान देंगे जब इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि ये देखिए कुछ ना कुछ आपके पास फॉर्मूला बन रहा है, तो इस फॉर्मूले को अगर मैं खोलूंगा तो ये मेरे पास में x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर बनेगा, मल्टीप्लाई में ये बनेगा आपका x का स्क्वायर माइनस में वन अपॉन में x का स्क्वायर बनेगा। इसको फिर खोलेंगे तो ये x माइनस का वन अपॉन में x और ये हो जाएगा x प्लस का वन अपॉन में x हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसको अगर खोलेंगे तो, तो आइए चलिए सॉल्व करते हैं अब इसको। अब देखिए यहाँ पर मुझे x प्लस का वन अपॉन में x इक्वल टू में एग्जाम ने ट्वेंटी फाइव बाय में आपका ये ट्वेल्व दे रखा है, बारह दून चौबीस एक पच्चीस, यानी कि x प्लस का वन अपॉन में x की वैल्यू तो मुझे मिल गई, कितना है आपका ट्वेंटी फाइव बाय में आपका ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व। अब मैं वैल्यू निकाल लेता हूँ x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर, इसकी वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो इसकी वैल्यू अगर डायरेक्ट निकालनी है तो मैं इसको का स्क्वायर लिखूंगा, ऐसे लिखूंगा और डायरेक्ट इसका स्क्वायर करूंगा तो ये सिक्स ट्वेंटी फाइव अपॉन में वन फोर्टी फोर, यहाँ प्लस का निशान तो माइनस टू लगा दीजिए, तो ये x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा आपका सिक्स टू फाइव माइनस का टू एट एट अपॉन में वन फोर्टी फोर। सॉल्व करेंगे तो ये मेरे पास में थ्री थ्री सेवन बाय में आपका वन फोर्टी फोर आ जाएगा। तो यानी कि इसकी वैल्यू मिल गई मेरे को इंटू में थ्री थ्री सेवन बाय में आपका वन फोर्टी फोर, ये मेरे को वैल्यू मिल गई। अब मुझे एक वैल्यू और चाहिए x माइनस का वन अपॉन में x, इसकी वैल्यू चाहिए। अब इसको बनाने के लिए थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर इक्वल टू में कितना थ्री थ्री सेवन और अपॉन में वन फोर्टी फोर मिला था। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम टू ऐड कर देते हैं और टू माइनस कर देते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट ये प्लस वाला टू जब मैं इधर भेजूंगा तो ये हो जाएगा मेरे पास में x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर माइनस का टू बराबर में थ्री थ्री सेवन बाय में वन फोर्टी फोर और माइनस का टू हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B. तो टू के साथ में x इंटू में वन अपॉन में x मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास में वन ही हो जाएगा। तो ये x माइनस का वन अपॉन में x का ये मेरे पास होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर में, इसका जब एलसीएम लूंगा तो थ्री थ्री सेवन माइनस का टू एट एट अपॉन में वन फोर्टी फोर हो जाएगा। तो x माइनस का वन अपॉन में x ये रूट के अंदर हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन बाय में वन फोर्टी फोर, यानी कि x माइनस का वन अपॉन में x is equal to में सेवन बाय में आपका ट्वेल्व आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू मुझे मिल गई सेवन बाय में आपका कितना हो जाएगा आपका, ये आपका ट्वेल्व हो जाएगा। तो नीचे वाले को देखने की ज़रूरत नहीं, यही वैल्यू बनेगी आपकी। ऊपर वाले को देखते हैं तो इसको पहले से मल्टीप्लाई, सतुस्ते उनचास का नौ नौ, ये चार, सात इक्कीस इक्कीस और चार कितना होता है आपका? पच्चीस, दो, सात इक्कीस, बाईस, तेईस, इसको मल्टीप्लाई करना पच्चीस से, ट्वेंटी फाइव से। तो क्या ट्वेंटी फाइव को मैं लिखता हूँ? फोर इंटू में और डिवाइड बाय फोर, यानी कि ये हंड्रेड हो जाएगा। तो डायरेक्ट हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं और फोर इंटू में वन फोर्टी फोर इंटू में वन फोर्टी फोर, ये तो मेरा एज इट इज़ यही वैल्यू बनेगी आपकी। इसको मैं डायरेक्ट इसे डिवाइड कर लेता हूँ, two three five nine double zero divide by में फोर, तो ये चार पंजे बीस होगा आपका, तीन बचेगा, तो चार अट्ठे बत्तीस होगा मेरे पास में, थर्टी टू होगा आपका, तीन चार निम छत्तीस होगा आपका, तो ये बचेगा ज़ीरो, ये बचेगा आपका कितना, तीन, ये ज़ीरो, तो चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा आपका, बचेगा दो, ज़ीरो तारा, तो चार पंजे बीस, यानी कि five eight nine seven five, five eight five eight nine seven five, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। यहाँ पर भी अगर देखें हम तो चार चौक सोलह, यानी सब में छः छः आ रहा है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप तो यही वैल्यू आएगी, यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो है वो ए है। अब चलिए इसको एक तरीके से और देखते हैं। पहले एक बार एक चीज़ और देख लेते हैं इसमें कि हो सकता है किसी बच्चे को ये ना समझ में आया हो कि सर आपने ये x प्लस का वन अपॉन में x ये ले लिया, इस टू में ट्वेंटी फाइव आई में आपका आपका ट्वेल्व आपने वैल्यू ले ली। आपने जो निकाला यहाँ पर x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर, ये कैसे निकाला डायरेक्ट? बेटा कुछ नहीं किया, इसका स्क्वायर किया दोनों तरफ़ मैंने। जैसे स्क्वायर करेंगे x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर आता है, प्लस में टू एक्स इंटू में वन अपॉन में x करेंगे तो ये सिक्स टू फाइव अपॉन में वन फोर्टी फोर आपकी वैल्यू आ जाएगी खोलने के बाद में। इस एक्स एक्स कटेगा तो ये एक्स का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में एक्स का स्क्वायर ये हो जाएगा बराबर में सिक्स टू फाइव अपॉन में वन फोर्टी फोर, और ये प्लस का था तो जाके माइनस का हो जाएगा। तो सोल्व किया आपने ये एक्स का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में एक्स का स्क्वायर is equal to कितना हो जाएगा आपका, आपका थ्री थ्री सेवन बाय में आपका वन फोर्टी फोर। ये एलसीएम लेके इसको इस तरह से किया था। आप इस तरह से करना चाहे इस तरह से कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट तो बताया ही मैंने आपको क्या करना है आपको। आपको ये वैल्यू दे रखी है x प्लस का वन अपॉन में x is equal to में ट्वेंटी फाइव बाय में आपका कितना दे रखा है आपका, ये आपका आपका ट्वेल्व। तो क्या करना है आपको, x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर निकालना है। तो आप क्या कीजिए, इसका स्क्वायर कर दीजिए डायरेक्ट, तो सिक्स टू फाइव आ जाएगा आपको और अपॉन में वन फोर्टी फोर हो जाएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर। यहाँ प्लस का निशान है, माइनस लगा दिए और टू कर दीजिए, तो ये x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में x का स्क्वायर सॉल्व करने के बाद आएगा थ्री थ्री सेवन बाय में वन फोर्टी फोर।
इस तरह से करना तो आप इस तरह से कर सकते हैं, नहीं तो मैंने तरीका तो बता ही दिया। अब चलिए अब दूसरे तरीके के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए x प्लस का वन अपॉन में x is equal to मुझे दे रखा है आपका चार, ये कितना है? बारह दून चौबीस और पच्चीस बटे में आपका कितना दे रखा है आपका बारह। इस बारह को लिख सकता हूँ मैं तीन इंटू में चार। तो यानी कि मुझे यहाँ पे एक वैल्यू रखनी है जो पच्चीस बटे बारह बना दे। तो इसका मतलब है कि अगर मैं इसकी वैल्यू रख लूँ यहाँ पर आपका, ये आपका रख लूँ आपका चार बटे में तीन इस एक्स की जगह। तो यहाँ चार बटे तीन रखूँगा तो ये ऊपर हो जाएगा तीन बटे में आपका चार। तो ये चार चौक सोलह प्लस का कितना, तीन तीन नौ अपोन में कितना हो जाएगा बारह, यानी कि पच्चीस बटे में आपका बारह, ये इस क्वेश्चन का क्वेश्चन को क्या करें, इक्वल कर रही है। तो अब इसी वैल्यू को हम यहाँ यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ रखेंगे आपका चार बटे में आपका तीन का स्क्वायर माइनस का, ये हो जाएगा आपका तीन बटे में चार का ये स्क्वायर हो जाएगा आपका, सॉरी फोर फोर टाइम है तो फोर हो जाएगा। तो चार चौक सोलह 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 दो छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स बाय में एट्टी वन हो जाएगा, माइनस का एट्टी वन अपॉन में कितना हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, ये हो जाएगा। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, एलसीएम लेंगे तो एट्टी वन इंटू में टू फिफ्टी सिक्स, दो सौ छप्पन यानी टू फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो छः छः छत्तीस, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, पच्चीस छः डेढ़ सौ और ये तीन सौ। इसको सोल्व करेंगे सिक्स थ्री फाइव फाइव और सिक्स, ये इसकी वैल्यू आ गई। अब एट्टी वन का देखेंगे हम, एट्टी वन और एट्टी वन इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो वन चौंसठ आठ एक आठ आठ दूनी सोलह, तो ये वन सिक्स फाइव सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ से सोल्व करेंगे तो ये आएगा वन सिक्स फाइव सिक्स, इसका डिफरेंस करेंगे तो ये मेरे पास में फाइव बनेगा, फाइव बनेगा तो ये कितना आएगा सात और छः तेरह, तेरह ये कितना आएगा आपका नौ आएगा, ये आपका आठ से चौदह और ये आपका फाइव आएगा, यानी कि ये जो आएगा फाइव एट नाइन सेवन आपका और फाइव। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू फिफ्टी सिक्स को एटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे, बट पहले मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि ऑप्शन में कहीं मेरे को मिल रहा है टू सेवन ये है नहीं, टू सेवन ये है नहीं, sorry five seven five seven five nine ये नहीं है, तो यानी कि ऑप्शन ए ही इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। इसको भी चेक कर लेते हैं, वैसे मल्टीप्लाई करने वैसे जरूरत है नहीं क्योंकि ये सारी वैल्यूज यहाँ पे बराबर है, बट देख लेते हैं टू फिफ्टी सिक्स इंटू में आठ छः अड़तालीस चार आठ पंजे चालीस चवालीस चार आठ दूनी सोलह चार बीस, इसको ऐड करेंगे तो छः आठ पाँच तेरह सात और जीरो दो, यही वैल्यू आ रही है। यानी इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन है। अगर अब आप इस वैल्यू को सोच नहीं पाते कि ये आपने वैल्यू रखी कैसे, अगर ये वैल्यू नहीं सोच पा रहे आप, तो देखिए इस क्वेश्चन में एक तरीका और दे रखा है। वो तरीका क्या है कि आप इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, तो x प्लस का वन अपॉन में x is equal to में ट्वेंटी फाइव बाय में कितना आ जाएगा आपका, ये आपका ट्वेल्व। तो इसका एलसीएम लेंगे सबका, तो ये बारह एक्स प्लस का बारह बराबर में ट्वेंटी फाइव एक्स हो जाएगा और ये बारह एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ से एक्स लेंगे तो ट्वेल्व एक्स का स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स और प्लस का ट्वेल्व इजकल टू ज़ीरो के बराबर है। तो इन दोनों बारह को अगर मल्टीप्लाई करें तो वन फोर्टी फोर आएगा। तो सोलह निम्न एक सौ चवालीस होता है, यानी कि बारह का, बारह एक्स का स्क्वायर माइनस का सोलह एक्स माइनस का आपका नाइन एक्स प्लस का ट्वेल्व इजकल टू में ज़ीरो। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, आपका फोर, यहाँ से मैं फोर एक्स कॉमन निकाल लेता हूँ। तो ये मेरे पास तीन एक्स माइनस का चार हो जाएगा। यहाँ से तीन निकालूँगा बाहर में आपका तो ये मेरे पास में कितना हो जाएगा आपका तीन एक्स माइनस का चार इजकल टू में ज़ीरो। तो फोर एक्स माइनस का थ्री थ्री एक वैल्यू आ जाएगी और थ्री एक्स माइनस का फोर मेरे पास में एक वैल्यू आ जाएगी। इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो एक्स इजकल टू में कितना आएगा थ्री बाय में फोर और यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो एक्स इजकल टू में कितना आएगा फोर बाय में थ्री। यानी इन दोनों वैल्यू को आप यहाँ रखे ट्राई करेंगे, जिससे ये वैल्यू सेटिस्फाई करेगी, उसी को यहाँ वैल्यू रखे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।